दोस्तों, जय श्री राधे। आप सभी दोस्तों का हम अपने YouTube चैनल चौहान ज्योतिष में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। दोस्तों, हाजिर हैं हम आपकी सेवा में हाथ कैसे देखें का अगला वीडियो लेकर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएँगे हमारे हाथ में सूर्य पर्वत पर बनने वाले विविध प्रकार के चिन्हों के फल के बारे में। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपसे छोटा सा एक रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है या कुछ भी थोड़ी बहुत भी जानकारी आपको मिलती है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें वीडियो बनाने का एक बहुत बड़ा हौसला मिलता है। आपके एक लाइक से हमारी मेहनत सफल हो जाती है। तो दोस्तों, देर न करते हुए आइए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों, सूर्य पर्वत अनामिका उंगली के नीचे होता है। यह पर्वत मनुष्य की सफलता का सूचक है। यदि यह पर्वत दबा हुआ है तो व्यक्ति साधारण जीवन जीने के लिए मजबूर होता है। यदि सूर्य पर्वत विकसित है तो यह व्यक्ति को निश्चय ही उच्च पदों पर ले जाता है। इस पर्वत का विकसित होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि यश, मान, प्रतिष्ठा, सफलता, प्रेम इसी पर निर्भर करता है। सबसे पहले हम आपको बताएँगे सूर्य पर्वत पर बनने वाले त्रिभुज चिन्ह के फल के बारे में। दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति के सूर्य पर्वत पर त्रिभुज का चिन्ह हो तो ऐसा व्यक्ति अंतर्राष्ट्रीय सफलता अर्जित करता है। क्रॉस का चिन्ह, यदि किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत पर क्रॉस का चिन्ह हो, साथ ही सूर्य रेखा भी हो तो उसे सफलता मिलती है, परंतु रेखा ना हो तो उसे समाज में बदनामी उठानी पड़ती है तथा जीवन संघर्षमय रहता है। वृत्त का चिन्ह, यदि किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत पर वृत्त का चिन्ह हो तो ऐसा व्यक्ति उच्च विचारों वाला विश्व ख्याति अर्जित करता है। द्वीप का चिन्ह, यदि सूर्य पर्वत पर द्वीप का चिन्ह है तो ऐसा जातक निराशावादी जीवन व्यतीत करता है। वर्ग का चिन्ह, यदि किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत पर वर्ग का चिन्ह है तो ऐसा व्यक्ति धन, यश एवं समाज में प्रतिष्ठा तथा उच्च पद प्राप्त करता है। ऐसे व्यक्ति में यश लिप्सा अधिक नहीं होती। उस व्यक्ति के अधिक धनी हो जाने पर भी उसमें अहंकार नहीं आता। जाल का चिन्ह, यदि किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत पर जाल का चिन्ह है तो ऐसे व्यक्ति को समाज में अपमानित जीवन व्यतीत करना पड़ता है। नक्षत्र चिन्ह, यदि किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत पर नक्षत्र या तारे का चिन्ह है और साथ में सूर्य रेखा भी है तो उस व्यक्ति को असाधारण ख्याति और धन प्राप्त होता है। यदि रेखा नहीं है और नक्षत्र का चिन्ह है तो भी वह व्यक्ति समस्त भौतिक सुखों का उपभोग करता है।
एक रेखा, यदि किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत पर एक गहरी व सीधी रेखा हो तो ऐसे व्यक्ति को जीवन में यश एवं धन की कभी कमी नहीं होती। बिंदु, यदि किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत पर बिंदु का निशान है तो ऐसे व्यक्ति को पराजय, अपमान व कोई लांछन का सामना करना पड़ता है। दो रेखाएँ, यदि किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत पर दो रेखाएँ हों तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में आय के क्षेत्र दो होते हैं। अनेक रेखाएँ, यदि किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत पर अनेक रेखाएँ हों तो ऐसा व्यक्ति अनेक आर्थिक योजनाएँ बनाता रहता है, परंतु उनमें शायद ही कोई लाभप्रद होती है। ऐसे व्यक्ति में अनेक कलात्मक प्रवृत्तियाँ भी होती हैं, लेकिन सफलता किसी में प्राप्त नहीं होती। जाल का चिन्ह, यदि किसी व्यक्ति के हाथ में सूर्य पर्वत पर जाल का चिन्ह हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत घमंडी होते हैं। वह व्यक्ति प्रत्येक बात बढ़ा चढ़ाकर कहता है तथा झूठी शान दिखाने का शौकीन होता है। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे।